Himalaya Quista Pro has superior protein whey. The healthy way to fitness.
आज जिन हजारों अधिकारियों को मैं चैलेंज कर रहा हूं, जिन हजारों अधिकारियों ने जीएसटी का ड्राफ्ट तैयार किया था, पीसीएस स्तर से कम का अधिकारी नहीं होगा, आईएएस स्तर के अधिकारी का ब्रेन लगा होगा उसमें। उन लोगों ने हजार से ज़्यादा संशोधन किए, हमें तो एक संशोधन करने की छूट नहीं मिली है।
उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव की सरगर्मी बढ़ गई है, लेकिन उसके ठीक पहले प्रदेश के व्यापारियों में हड़कंप तब मच गया जब जीएसटी की छापेमारी शुरू हो गई। रेड कहें या इसे सर्वे, जिसको लेकर व्यापारी वर्गों में खासी नाराजगी है और इसी नाराजगी को भांपने और जानने के लिए इस समय वाराणसी के जैतपुरा इलाके के इस चौका घाट क्षेत्र में हम मौजूद हैं, जहां साड़ियों के साथ साथ ड्रेस मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग होती है। तमाम मैन्युफैक्चरर से लेकर ट्रेडर भी इस इलाके में रहते हैं और इन्हीं से बात करते हैं, चूँकि बनारसी साड़ी, बनारसी ड्रेस मटेरियल बनारस की पहचान है और बनारस का एक बहुत बड़ा तबका इस पर निर्भर करता है, ट्रेडिंग करता है और इसी सारे मसलों पर जानने के लिए हम आप पहुँचे हैं इस क्षेत्र में। सवाल यह है कि व्यापारी आखिर जीएसटी के इस कार्रवाई से क्यों नाराज़ है, क्या वजह है? पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम शैलेश हुआ, मैं शैलेश सिंह। व्यापारी जीएसटी के छापे से नाराज़ नहीं है, अधिकारियों का चाल चलन, शोषण का जो तरीका है, नाराज़गी हमारी वहाँ पे है। अगर वो आते हैं, साल भर के हमारे लेखा जोखा को देखें, हमारे व्यापार को देखें और हमारे व्यापार करने की चीज़ें, मोडस ऑफ ऑपरेंडी क्या होती है, अगर ये व्यापारियों को पता होती तो ये तकलीफ़ आती ही नहीं। ये व्यापारियों की अज्ञानता नहीं है। एक काम करने का तरीका होता है कि हमने ऊपर हम बैठे हुए अपनी गद्दी में और नीचे मैंने मशीन पे चलाने के लिए कुछ धागा देना है, मैंने उसको नोट करके दे दिया कि बेटा ये ले जाओ, 100 ग्राम ये धागा, 50 ग्राम धागा ये तुम ले जाके चला के ले आओ। जब वो कपड़ा बन के आएगा तब हम बिल बनाने के कंडीशन में होते हैं। और अगर अधिकारी आके ये कहता है कि आपने ये 100 ग्राम लिखा, 50 ग्राम लिखा, 2 किलो लिखा, तो ये आप 2 नंबर से काम कर रहे हैं। ये उन अधिकारियों से कहना चाहता हूं कि मेरे मोडस ऑफ ऑपरेंडी को समझें कि हम कैसे काम करते हैं, उसके बाद उनको जो करना है करें। ये कोई हाई स्कूल या इंटरमीडिएट की परीक्षा नहीं कि एक चिट देखा और आपने हमें रिस्ट्रिकेट कर दिया, बाजार से बाहर कर दिया। हम व्यापार कर रहे हैं, हमारे पास 100 सादा पन्ना हो सकता है, हमारे पास इनवॉइस की कॉपी हो सकती है, आप मेरा परचेज चेक करिए, मेरा सेल देखिए, अगर कहीं कोई गड़बड़ है फिर हम पेनाल्टी के लिए भुगतान के लिए तैयार हैं। चूँकि कपड़े का रोजगार, कपड़े का व्यापारी किसी भी प्रकार के सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड नहीं होता था, हमें बही खाते रखने की आवश्यकता ही नहीं होती थी। वो तो इस सरकार ने 2017 के बाद से हम लोग को जीएसटी में ला गया, हमें सीखने में समय लगेगा। आज जिन हजारों अधिकारियों को मैं चैलेंज कर रहा हूं, जिन हजारों अधिकारियों ने जीएसटी का ड्राफ्ट तैयार किया था, पीसीएस स्तर से कम का अधिकारी नहीं होगा, आईएएस स्तर के अधिकारी का ब्रेन लगा होगा उसमें। उन लोगों ने हजार से ज़्यादा संशोधन किए, हमें तो एक संशोधन करने की छूट नहीं मिली है। क्या वो आदमी नहीं थे? उनसे गलतियां नहीं हुई? क्या हम आदमी नहीं हैं? हम व्यापारी नहीं हैं? हमसे गलतियां नहीं हो सकती हैं? आप हमें बताओ कि हमसे क्या गलती हो रही, उनको समझाओ कि हम कैसे सही कर सकते हैं, उसके बाद जो करना है वो करो। ये हिटलर शाही हमें मंजूर नहीं है कि आप आए और एक कागज़ देखे और चालान ठोक दिए। हम इसका विरोध करेंगे।
चले जी, चले जी, ये बताइए कि अभी चूंकि उत्तर प्रदेश के सत्रह नगर निगमों में चुनाव होने हैं, तो अभी जो सरकार रोल बैक हुई है, बैकफुट पे आई है, क्या लग रहा है ये इसी नाराज़गी की वजह है या एक बड़ा शहर में रहने वाला जो ट्रेडर का तबका है उसको नाखुश नहीं होने दे, देखना चाहती है ये सरकार, क्या इसी वजह से ये बैकफुट पे आई है?
देखें, अगर व्यापारी नाराज़ है और व्यापारी को तकलीफ है तो सिर्फ उनके इस आदेश से उसकी नाराज़गी दूर नहीं हो जाएगी। इसमें सबसे बड़ी बात है ये रोल बैक होने का सरकार जो आप कह रहे हैं, मैं ये कहता हूँ उसने सिर्फ बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम दिया है। तो हमको ये लगता है कि सरकार अपने अधिकारियों को दुरुस्त करना चाहती है, उनके नट बोल्ट कसना चाहती है। व्यापारियों की नाराज़गी का इससे कोई मतलब नहीं है और व्यापारी नाराज़ नहीं हो सकता। हम सरकार से किस बात पे नाराज़ होंगे? आप, हम ढंग से काम कर रहे हैं, आप ढंग से काम करिए, एक अच्छे स्वस्थ माहौल में। आप हमारे बही खातों को चेक करिए, जो कमियां हैं उनको बताइए, हम सुधारने का वायदा करते हैं।
व्यापारी सरकार से नाराज़ नहीं हो सकता, लेकिन इसी क्षेत्र में जहां हम खड़े हैं, इसी क्षेत्र में जीएसटी के अधिकारियों ने सर्वे किया, उनके शब्दों में रेड हुआ या छापेमारी हुई, तो इतना सब कुछ होने के बावजूद क्या व्यापारी नाराज़ नहीं हो सकता? आखिर में जो कुछ हो रहा है वो सरकार के नेतृत्व में ही तो हो रही हैं चीज़ें। अपना पहले नाम बताइए।
मेरा नाम इदरीस अंसारी है, मैं बुनकर दस्तकार अधिकार मंच का प्रेसिडेंट।
जी बताइए।
बुनकर नाराज़ इसलिए हो गया है कि वो पहले इसे इस सब चीज़ से ना इसकी जानकारी नहीं थी। सोयल टैक्स इनकम टैक्स क्या होता है बहुत कम लोग जानते थे, लेकिन जब से जीएसटी लागू हुआ है वो धीरे धीरे अपने कारोबार में सुधार ला रहे हैं। जैसा कि शैलेश भाई ने बताया कि एक तो जो है पर्ची मिल गया तो उसको लेकर के तो बुनकर व्यापारी जो है उसके पास दस बीस बीस पच्चीस पचास कारीगर काम करने वाले होते हैं, तो हर कारीगर को वो जो है थो, थोड़ा थोड़ा जो है धागा वगैरह देता है, मटेरियल देता है। वो कपड़ा जब तैयार करके लेकर के आएगा तभी तो उसका जो है उसकी जो है जीएसटी वगैरह तैयार करेगा। इसको लेकर के अगर जो है जीएसटी विभाग के अधिकारी वगैरह आकर के छापेमारी कर रहे हैं तो ये गलत कर रहे हैं। और रहा सवाल सरकार का बैकफुट पर जाने का, तो सरकार बैकफुट पर नहीं जाएगी। क्यों जाएगी सरकार बैकफुट पर? ढाई साल हो गया हम लोगों को जो है उसको फ्लैट रेट को लेकर के जो सरकार अभी अभी तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। बैकफुट पे जाती।
क्या लग रहा है सरकार बैकफुट पर नहीं जा रही है, लेकिन अभी फ़िलहाल तो इस छापेमारी को या सर्वे को रोक तो दिया गया है, तो जो नगर निगम चुनाव होने हैं, क्या लग रहा है सरकार को ये भय, सत्तारूढ़ पार्टी को ये भय सता रहा है कि अगर इसमें शहरी क्षेत्र में रहने वाले व्यापारी नाराज़ हो गए तो उनको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है? अपना नाम बताइए पहले।
मेरा नाम अकील अंसारी है। मैं उत्तर प्रदेश बुनकर सभा का अध्यक्ष हूँ।
जहाँ तक सरकार का सवाल है, सरकार ने जो अपना पाँव वापस खींचा है, थोड़ा बहुत उसमें ये सच्चाई है कि ये आने वाले नगर निगम के चुनाव को भी लेकर है, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये सच्चाई नहीं है। ये हमारे व्यापारी भाइयों के विरोध का ही असर है, जिसके कारण सरकार आज बैकवर्ड।
विरोध विरोध हुआ है, वो नौबत आई कि विरोध हुआ, सरकार तक ये मैसेज गया कि व्यापारी वर्ग नाराज है, तब इस चुनाव को देखते हुए वो पीछे हटा है, चाहे बहत्तर घंटे की छूट मिली है, बहत्तर घंटे तक छापेमारी सर्वे को रोका गया है, तो कहीं ना कहीं इस नाराजगी और नगर निकाय चुनाव को जोड़ के तो देखा ही जाएगा।
हाँ है, इसमें दोनों है। और जहाँ तक है हम लोग का प्रोडक्ट का, देखिए हम बुनकर हैं, हम अपने आप प्रोडक्ट करते हैं, माल जीएसटी से लेते हैं। हमारे माल कई प्रोसेस होते हैं, ताना है, बाना है, जब तक से चार जगह फैला होता है, हम छोटी छोटी कापियों पर लिख कर डाल देते हैं कि इनके यहाँ इतना माल है। जब वो माल के शक्ल में तैयार होता है, जब उसको हम सेल करते हैं, तब उसको जीएसटी दिखाएंगे। अब सरकार कहे कि आपने दस लाख का माल खरीदा है, आपकी सेल एक लाख की है, तो भाई हमारा माल मशीनों पे है, फिनिशिंग में है, चार जगह रखा हुआ है। और इसको लेकर जीएसटी के अधिकारी जिस तरीके का व्यवहार कर रहे हैं, जिस तरह का डरा, डरा धमका के, हैरिस करके, पेनाल्टी का डर दिखा के, हवा बना के, एक हवा बनाया गया सारे अधिकारियों को डराने के लिए, और उनको जमकर डराया गया। सर अधिकारियों का रवैया इतना खराब था कि
ठीक है, अधिकारी डरा रहे हैं, शोषण कर रहे हैं, धमका रहे हैं, जिसकी वजह से ये सारी यूआफओ की स्थिति पैदा हुई। लेकिन अब थोड़ी बात राजनीति कहते हैं करते हैं। एक तरफ केशव प्रसाद मौर्य कहते हैं कि इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, पहले जो गुंडों की सरदार थे वो इस तरह की चीज़ें करते थे, पहले की चीज़ समय में देखा गया। वहीं अखिलेश यादव कह रहे हैं कि सारे जो व्यापारी वर्ग है, जितने संगठन हैं, उनको एक साथ आने की ज़रूरत है, वो लामबंद कर रहे हैं। तो क्या कहेंगे इस पर? राजनीति भी शुरू हो गई है, कहीं ना कहीं जो सत्ता पक्ष के लोग हैं वो कह रहे हैं अपने अधिकारियों को आपके नट बोल्ट कसने की बात कर रहे हैं, तो वहीं अखिलेश यादव कह रहे हैं सारे व्यापारी अब सामने आके आंदोलन करें। पहले अपना नाम बताइए।
सर, मेरा नाम अकरम अंसारी है और मैं यहाँ पे कोई राजनीति की बात नहीं करूँगा, क्योंकि हम बुनकर हैं, हम कपड़े बनाते हैं, हमें एक ऐसा रोज़गार चाहिए, हम ऐसा रोज़गार कर रहे हैं जिससे हमें राजनीति से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। हम एक लघु लघु उद्योग चलाते हैं, कपड़े को बुनते हैं, छोटे छोटे पॉकेट्स हैं यहाँ पे, दो लूम वाले, तीन लूम वाले, हथकरघा वाले जाते हैं, वो पाँच सौ हज़ार रुपये जाते हैं, वो धागा खरीद के लाते हैं, कैश में लाते हैं, कपड़ा बनाते हैं, जाते हैं।
लेकिन अब डिप्टी सीएम खुद कह रहे हैं, अपने अधिकारियों को कहीं ना कहीं कस रहे हैं कि वो इस तरह की हरकतें ना करें, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। तो जाहिर तौर पे अगर डिप्टी सीएम खुद कह रहे हैं तो इससे कुछ तो असर पड़ेगा।
असर तो जो पड़ेगा वो तो पड़ ही रहा है। अभी जो आप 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 ही के कहने के अनुसार अभी जो रेड नहीं डाली जा रही है, वो उनके कहने पे नहीं हो रही है, परंतु आगे क्या होगा क्या नहीं होगा अभी तक स्थिति साफ सुथरी नहीं है। तो एक तरह से जो भी व्यापारी वर्ग है वो कहीं ना कहीं असंतोष है कि आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। हर लोग घबराया हुआ है, कोई चोर नहीं है। मेरा मानना है कोई बुनकर चोर नहीं है। पिछली।
बनारस का कोई बुनकर चोर नहीं है। तो और अभी घबराहट भी बनी है। ये बताइए कि अभी जो ट्रेडिंग हो रही है तो वो आप लोग इस छापेमारी सर्वे के बाद कुछ अपने ट्रेडिंग का तरीका बदले हैं? क्योंकि अभी क्या काफ़ी डर सहम के व्यापार कर रहे हैं कि उसी तरह व्यापार चल रहा है? पहले अपना नाम बताइए।
मेहताब आलम हम बोल रहे हैं। व्यापार तो व्यापारी उसी तरह कर रहा है। जब व्यापारी गलत करेगा तब वो अपना तरीका बदलेगा। आपको करना क्या है, पहले तो अधिकारी को ये बताना चाहिए कि हमें कैसे करना है। हम तो अभी जीएसटी में जैसे अभी 2017 से लागू हुआ है, तो जैसे जैसे व्यापार अपना संशोधन कर रही है वैसे वैसे हम सही करते हैं। तीन महीने पहले बात मालूम होता है कि ये चीज़ होने वाला है, उसका तरीका तीन महीने के बाद फिर वो चेंजिंग हो जाती है। तो जीएसटी में चेंजिंग इतनी ज़्यादा होती है कि व्यापारी आज ये कुछ करता है, कल तीन महीने के बाद फिर कुछ करता है। एक सिस्टम बनना चाहिए कि हाँ ये अब ऐसे ही करना है अपने को।
ठीक है, मतलब यहाँ ज़रूरत है एक पक्के नियम की और जो अधिकारियों और उनके साथ जीएसटी के जो तमाम लोग हैं, आला अधिकारी है, उनके रवैये में बदलाव की ज़रूरत है, न कि व्यापारियों को अपने व्यापार करने के तरीके में बदलाव की ज़रूरत है। इसको कितना सही मानते हैं? पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम इश्तियाक आलम है और अब देखिए इसमें हम कोई मशवरा देने की पोजीशन में तो है नहीं। हम लोग एक साड़ी बनाते हैं और साड़ी का जो व्यापार है अभी तक तो ऐसे चल रहा था कि हम रेशम की साड़ी बनाते हैं, जिसमें डेली का बेसिस पे होता है कि हमसे व्यापारी कहते हैं कि ग्राहक आया है, चार साड़ी पहुंचा दो, कोई कहता है छः साड़ी पहुंचा दो, कोई कहता है दस साड़ी पहुंचा दो। तो अब वो एक गद्दी पे गई, वो उस गद्दी वाले ने दिखाया, उसने कहा अच्छा नहीं चाहिए, वो दूसरी गद्दी पहुंचा दिया। एक दिन वो साड़ी पाँच जगह राउंड होती है। तो अब इसको अधिकारी आके हमको बताएँ कि वो पाँचों का हम बिल बनाएंगे, फिर उसको रिटर्न दिखाएंगे, फिर बिल बनाएंगे, फिर रिटर्न दिखाएंगे। वो तो सैंपल में गई, रास्ते में अगर हमने कच्चा बिल बना दिया तो पकड़ गए कि माल दो नंबर का हो गया। पक्का बिल बना दिया तो उसको पहले इनपुट दिखाएं, फिर उसको विड्रॉ दिखाएं, फिर मतलब कैसे हम करेंगे, वो हमको रास्ता तो बताएंगे ना।
बहुत बड़ा अभी कंफ्यूजन बना हुआ है।
कन्फ्यूजन बना हुआ है, कैसे करेंगे
अ, तो ये इस कंफ्यूजन के बीच में क्या लग रहा है, जिस तरह से चुनाव आते हैं जाते हैं, तो आप लोग की जो ये दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं, मुद्दे हैं, क्या क्यों नहीं सरकार इस तक ये बात पहुंच रही है? नगर निकाय चुनाव भी है और अभी फ़िलहाल इस पर रोक लगी है छापेमारी पे और ये सर्वे की कार्रवाई पे, तो क्या लग रहा है सरकार कुछ सोची है इस विषय में, बैकफुट पे आई है कि कहीं ना कहीं एक बड़ा तबका नाराज़ हो सकता है, वोट बैंक जो है उनका वो कहीं ना कहीं हाथ से निकल सकता है, इसको लेकर अभी फ़िलहाल इस चीज़ों पर रोक लगाई है?
सर? एक मुहावरा है कि आदमी वही सुनता है जो सुनना चाहता है। अगर आप किसी की नज़र में बुरे हैं तो आप जितने भी अच्छे हो जाएं अच्छे नहीं हो सकते, और अगर अच्छे हैं तो जितना भी बुरा काम करेंगे वो बुरा नहीं होगा।
अगर सरकार की नज़र में ये है कि बुनकर चोर है तो हम जितना भी अच्छा काम करें, लेकिन जिस दिन उनके दिल में हमदर्दी हो जाएगी कि बुनकर है, इसका शोषण नहीं होना चाहिए, इसकी मदद करनी चाहिए। सूरत में हो रहा है ना, उनकी मदद कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, अहमदाबाद में हो रहा है, साउथ में हो रहा है। अभी हमारी किस्मत नहीं जागी है, जिस दिन जागेगी तो सरकार को भी होश आ जाएगा कि नहीं नहीं ये भी बुनकर हैं, इनको भी मदद करनी चाहिए, इनको इंफ्रास्ट्रक्चर देना चाहिए, इनको सहूलियत देनी चाहिए। सहूलियत देंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे, सब्सिडीज़ देंगे। अभी नहीं है, लेकिन अपनी किस्मत पर भरोसा है सर, जिस दिन जागेगी हो जाएगा।
नगर निकाय चुनाव है, क्या लग रहा है ये जो अभी चीज़ें फ़िलहाल फौरी तौर पर राहत दी गई है, क्या लग रहा है इसकी वजह नगर निगम का चुनाव है? पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम ज़ीशान आलम है। बात तो सही है कि इलेक्शन का टाइम है तो गवर्नमेंट इस टाइम हो सकता है होल्ड करके चेक करे, क्योंकि गवर्नमेंट बार बार चीज़ें चेक करती है कि कितना करंट दे के क्या रिएक्शन आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। और बहुत सारे मूवमेंट हमने इस गवर्नमेंट देखा है कि काफ़ी चीज़ें वो लोग बिना सोचे समझे इम्प्लीमेंट कर देती है, फिर बाद में वो रोड पे चेक करते हैं कि क्या इसका रिएक्शन आता है। जैसे साइंटिस्ट लोग होते हैं, पहले कोई दवा बनाते हैं तो पहले वो सारा चीज़ एक्सपेरिमेंट हो जाता है लैब के अंदर, लेकिन यहाँ पे एक्सपेरिमेंट सीधा सीधा हम ही लोगों के ऊपर होता है। तो एक्सपेरिमेंट हुआ, वो रिएक्शन उनको नहीं समझ में आया कि ये गड़बड़ है, क्योंकि एक तरीके से उनका वोट बैंक ही अपोज कर दिया इस चीज़ों को।
तो क्या लग रहा है कि जब जो ये चुनाव का दौर बीत जाएगा तो सरकार फिर एक बार इस पर कड़ाई करेगी, सख्ती कर सकती है, ये मान रहे हैं आप लोग को, या इसका कुछ फीडबैक आप चुनाव में करके दिखाएंगे?
वो तो देखिए डिपेंड करता है कि उस टाइम क्या होगा, लेकिन अगर हो सकता है गवर्नमेंट को ही खुद समझ में आए कि नहीं इससे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि चीज़ें इतने दिन से नहीं हुई, अचानक से ये चीज़ें हुई और बार बार जीएसटी में चीज़ें वो लोग खुद इम्प्लीमेंट और चेंजेस और करेक्शन करते रहते हैं। तो पहले वही सारा चीज़ पहले बार सही हो जाए कि हाँ जीएसटी को हमको किस तरीके से पब्लिक के ऊपर इम्प्लीमेंट करना है, तब जाके फिर वो उस तरीके से चेक करना स्टार्ट करें हम लोगों को। जब हर टाइम पे छः छः महीने पे तीन तीन महीने चीज़ें वो खुद लोग खुद ही चेंज करते रहते हैं, तो हम लोग भी कैसे उस चीज़ को फॉलो करेंगे। तो वो तो डिपेंड करता है कि इलेक्शन की वजह से है कि क्या है, वो तो वक्त ही बताएगा, वो हम लोग कैसे कह सकते हैं।
तो वह वक्त ही बताएगा। फिलहाल फौरी तौर पर मिली राहत से बनारस का बुनकर समाज भी वाकिफ़ है कि यह सारी कुछ चीज़ें इलेक्शन की वजह से हो सकती हैं, लेकिन इनकी अपनी समस्या है क्योंकि ज़्यादातर काम कच्चे का होता है, बिना पक्के कागज़ का होता है, जिसकी वजह से लगातार इनको समस्याओं से, दिक्कतों से दो चार होना पड़ता है। हाँ, यह डर ज़रूर बना हुआ है कि इलेक्शन के बाद इन पर एक बार फिर से कार्रवाई की जा सकती है, लेकिन एक बड़ी वजह है नगर निकाय चुनाव की, जिसकी वजह से इनको फ़िलहाल राहत मिलती दिखाई पड़ रही है। रोशन जायसवाल, वाराणसी, UP Tak.